आज का ये वीडियो आपके हिंदी के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम लोग हिंदी राइटिंग का वन शॉट revision करने वाले हैं। इसके बाद में आपको कुछ और देखने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसमें ही हम लोग पत्र लेखन भी कर लेंगे, संदेश लेखन भी हम लोग कर लेंगे, विज्ञापन लेखन भी कर लेंगे, स्वतंत्र लेखन भी कर लेंगे और ईमेल लेखन भी कर लेंगे। पांचों टॉपिक एक ही वीडियो के अंदर हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। तो फिर चलिए हम लोग बिना टाइम वेस्ट के सीधा स्टार्ट करते हैं। तो सबसे फर्स्ट जो आता है वो आता है पत्र लेखन। अब पत्र लेखन आपके एग्जाम के अंदर कितने मार्क्स का आएगा, तो आपके एग्जाम में इसका जो वेटेज रहेगा वो रहेगा फाइव मार्क्स का, और इसमें आपको चॉइस दी जाएगी। ठीक है, चॉइस दी जाएगी जैसे कि आप लोगों को उसमें दी जाती है ना, और वाले जो चॉइस होती है वही रहती है। इसमें दोनों आपको मिलेंगे, एक तो रहेगा औपचारिक जो कि आपका फॉर्मल लेटर होता है, दूसरा होता है अनौपचारिक जो कि आपका इनफॉर्मल लेटर होता है। ये दोनों चॉइसेस आपको इसमें मिलती हैं। तो हमारा क्वेश्चन इसका ये है, ध्यान से सुनना क्वेश्चन, और उसी के साथ में जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको हिंदी के one of the best video मिल पाए। और उसी के साथ में एक और बात आपको बताना चाहता हूं, अगर आपको हिंदी का पेपर देखना है कि भैया पेपर कैसा आएगा, तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप लोग देख सकते हो कि कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के अंदर आने वाले हैं। तो अब हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं। तो देखो मेरी बात ध्यान से सुनो। अब ये जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया है कि आपका नाम दिशा या दक्ष है। आप जैसे कि लड़की हो तो आप दिशा हो, और अगर आप लड़के हो तो आपका नाम दक्ष है। फिर उसके बाद में आपका यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि आपकी आयु मतदान योग्य हो गई है और आपने मतदान पहचान पत्र बनवाने के लिए गरुड़ ऐप के द्वारा आवेदन किया था, किंतु काफ़ी समय बाद भी आपका मतदानदाता पहचान पत्र आपको नहीं मिला। अब आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर क्या है, ध्यान से सुनो। देखो यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि आपका टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है तो आपको मतदान पहचान पत्र नहीं मिला। तो ये क्या रहेगा, ये रहेगा आपका विषय। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये क्या रहेगा, ये रहेगा विषय जो कि आप लोग यहाँ से कॉपी करोगे और उससे आप लोग पेस्ट करोगे। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है, जैसे कि एड्रेस आपको दिया हुआ है मतदाता पहचान पत्र के लिए विवरण में देरी, और ये हाईलाइट भी कर दिया कि आप लोग इसे भी विषय बना सकते हो कि शिकायत करते हुए अपने क्षेत्र के, अब आपको पत्र किसको लिखना है, जो आपका रिसीवर रहेगा, जो रिसीवर का एड्रेस है वो यहाँ पर रहेगा बी एल ओ, ये ब्लॉक लेवल ऑफिसर को आपको पत्र लिखना है। अब इसमें जो एड्रेस है वो आपको गिवन नहीं है कि आपको किसको सेंड करना है, और ना ही यहाँ पर जो सेंडर है उसका एड्रेस दिया हुआ है। तो अब इस केस के अंदर हम लोग क्या करेंगे, तो इस केस के अंदर सिंपल सा हम लोग ये करने वाले हैं कि जो सेंडर एड्रेस है उसको हम लोग कुछ भी लिखेंगे और जो रिसीवर एड्रेस है उसका भी हम लोग हमारे मन से लिखेंगे, लेकिन जो एड्रेस है वो ऐसा होना चाहिए, मैं आपको दिखाता हूँ। तो अब देखो ये है आपका फॉर्मेट पूरा, ठीक है, इस फॉर्मेट के ऊपर बेस्ड आपको एग्जाम के अंदर लिख के आना है। तो आंसर आपका रहेगा, सबसे फर्स्ट आप लिखेंगे सेवा में, फिर उसके बाद में श्रीमान संजीव कुमार बी एल ओ, ये क्या है, ये है बी एल ओ, या फिर आप लोग यहाँ पर लिख सकते थे सिर्फ और सिर्फ श्रीमान बी एल ओ। अगर आपको नाम नहीं पता है तो आप ऐसा भी लिख सकते हो, क्योंकि ये क्या है, ये है उनकी पोस्ट और उसके अंदर आप लोग उनका नेम भी इंक्लूड कर सकते हैं।
देन फिर उसके बाद में उनका एड्रेस आ गया, दिल्ली का एड्रेस आ गया। फिर उसके बाद में यहाँ पर डेट है। अब जिस देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट रहेगा वो रहेगा हमारे पास में विषय क्या है, मतदाता पहचान पत्र में विवरण में देरी, ठीक है, ये आपको इसकी शिकायत करनी। अब हमारी स्टार्टिंग इस तरीके से रहेगी, माननीय महोदय, मैं दिशा आपके आवेदक मतदान करने योग्य हो गई हूँ। मैंने गरुड़ ऐप के माध्यम से मतदाता पहचान पत्र के लिए आवेदन किया था, लेकिन अब तक उसे प्राप्त नहीं कर पाई हूँ। यह देरी मेरे लिए चिंताजनक है। आपने सिंपल सा इसके अंदर क्या कहा है, इसमें आपने अपनी प्रॉब्लम बताई है कि आपको क्या प्रॉब्लम है और आप लोग क्यों लिख रहे हो। आपने लिखा है कि भाई मैंने पहचान मतदान पहचान पत्र के लिए लिखा था लेकिन मुझे नहीं मिला, तो ये आपकी प्रॉब्लम है, वो आपने इसमें इंट्रोड्यूस किया। फिर उसके बाद में आप लोग उनसे रिक्वेस्ट करोगे, इसमें आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे हो, जो सेकंड पैराग्राफ है इसमें यह है कि कृपया मेरी समस्या को समझें और मेरा मतदाता पहचान पत्र को जल्दी से जल्दी विवरित करें। और फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट है कि मतदान नज़दीक आने वाले हैं, आयोजन में भागीदारी अनावश्यक रूप से प्रभावित ना हो, मतलब मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि मैं भी उसमें पार्ट ले पाऊँ, तो इसीलिए देरी ना हो, इसका आप ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद में लास्ट आप लिखेंगे कि मुझे अपना नागरिक कर्तव्य निभाने में आपका सहयोग चाहिए, ठीक है, ये आपने लास्ट में लिखा। फिर जो आपकी लास्ट लाइन रहेगी कि आपसे जल्दी से कार्रवाई की आशा करती हूँ, कि मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जल्दी से जल्दी इसको कर पाएंगे। फिर उसके बाद में आप लोग इसमें लिखेंगे सधन्यवाद दिशा दिल्ली, ये हो गया, ठीक है। सिंपल एड्रेस है, इसमें एड्रेस में कुछ भी नहीं है, सिंपल सा आप लोग सिटी का नाम लिख सकते हो और इसके अलावा आपको इसमें कुछ भी नहीं लिखना है। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट है हमारे पास में वो है अनौपचारिक पत्र। अब देखो अनौपचारिक पत्र में क्या होगा, अनौपचारिक पत्र में सबसे फर्स्ट जो है यहाँ पर सेवा में नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा प्रेषक का नाम व पता। ये आ, मतलब ये तीन लाइनें जो हैं इसके अंदर आप लोग उनका नाम लिखोगे, फिर उसके बाद में उनका पता लिखोगे। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है वो है दिनांक का। अब देखो उसके अंदर जो फॉर्मेट था वो आई थिंक कि शायद पुराना था, लेकिन आपका ये जो फॉर्मेट है ये है कि आपको पहले दिनांक लिखनी है, फिर उसके बाद में आप यहाँ पर लिखेंगे संबोधन। अब संबोधन में क्या आएगा भाई, संबोधन के अंदर जैसे कि आप अपने दोस्त को लिख रहे हो तो आप उसको लिखोगे यहाँ पर प्रिय मित्र। क्या लिखोगे आप उसे लिखोगे प्रिय मित्र, प्रिय मेरे दोस्त, उसी तरीके से प्रिय भाई, या फिर आप लोग जैसे कि माननीय माता पिताजी, जिस भी तरीके से आप लोग जैसे बड़े हैं तो आप उनको आदरणीय लिखोगे। और उसी के साथ में अगर कोई आपके जैसे कि दोस्त है तो उसको आप प्रिय मित्र लिखोगे, अपने छोटे भाई बहनों को लिखोगे, इस तरीके से आपको लिखना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर योग्य अभिवादन भी आपको यहाँ पर देना है कि क्या अभिवादन आपको उनको देना चाहते हो। और इसमें ध्यान आपको ये रखना है, इसमें आपको विषय नहीं लिखना है, इसमें विषय नहीं आएगा, अनौपचारिक पत्र में विषय नहीं आता है। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर सबसे फर्स्ट में उनको ये पूछना है हैप्पीनेस के बारे में। ये आप अपना हिंदी इंग्लिश के अंदर समझो, क्योंकि आप लोग इंग्लिश के अंदर अच्छे से कंफर्टेबल हो। उनको ये पूछो कि मैं यहाँ पर सकुशल हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी वहाँ पर सकुशल होंगे, यहाँ पर मैं बहुत ठीक हूँ, आप भी इस तरीके से आप लोग कन्वर्जेशन स्टार्ट करते हो ना। जैसे जाती सीधे अपनी बात थोड़ी बोलने लग जाते हो, पहले उनसे पूछते हो कि भाई आप कैसे हो, मैं ठीक हूँ, उम्मीद है कि आप भी अच्छे होंगे। इस तरीके से आपको कन्वर्जेशन स्टार्ट करनी है।
फिर उसके बाद में यहाँ पर आएगा आपका मेन पॉइंट। अब मेन पॉइंट में क्या होगा, मेन पॉइंट में रहेगा कि आप लोग किस लिए पत्र लिख रहे हो, आपको जो भी प्रॉब्लम है या फिर जो भी आप लोग उनको बताना चाहते हो वो आप उसमें इंक्लूड करोगे। और लास्ट में रहेगा समापन की उम्मीद है कि आपसे पत्र हमें जल्दी से जल्दी मिलेगा, ये इसकी लास्ट लाइन रहेगी और लास्ट के अंदर आप लोग उसको कंक्लूड करके लिख दोगे। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट रहेगा कि आपका उनसे क्या संबंध है, कि आपका संबंध क्या है उनसे, जैसे कि आप भाई है तो आप अपने भाई का लिख सकते हो, माता पिता हैं तो आप उनसे लिख सकते हो। फिर उसके बाद में लास्ट के अंदर आएगा जो प्रेषक है उसका नाम, जो सेंड करने वाला है उसका नाम यहाँ पर रहेगा। अब इसके बाद में आता है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर सेकंड। अभी जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है ये है आपका अनौपचारिक पत्र। तो अनौपचारिक पत्र आपसे इस तरीके का है कि आपका नाम दिशा या दक्ष है और आप अपने आसपास में अनेक अशिक्षित प्रौढ़ताओं को देखते हैं और उनको साक्षर बनाने हेतु कुछ प्रयास करते हैं। इस विषय में जानकारी देते हुए अपने मित्र मानव को पत्र लिखिए। आप अपना जो दोस्त है उसका पत्र लिखने का आपको आया। तो ध्यान से देखो इसका फॉर्मेट क्या रहेगा। तो इसका जो फॉर्मेट है वो सबसे फर्स्ट रहेगा कि जो भी सेंडर है एड्रेस की, कौन है उसको सेंड करने वाला, तो सेंडर एड्रेस यहाँ पर आने वाला है। तो यहाँ पर सेंडर है दक्ष, तो दक्ष का एड्रेस आ गया। फिर उसके बाद में मुंबई आ गया। आप लोग कोई भी जगह का नाम लिख सकते हो, बस इतना सा आपको एड्रेस लिखना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको एक लाइन का स्पेस देना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आएगी डेट। डेट इस तरीके से रहेगी 28 जुलाई 2023। और एक बात ध्यान रखना कि इसमें जो भी कोमा है आप लोग इनको यूज ना करो, मैं आपको बोलूंगा इसके मार्क्स नहीं करते तो आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए आपको इसको यूज ही नहीं करना है। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर फिर से डेट के बाद में एक लाइन का स्पेस छोड़ना है। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर विषय लिख सकते हो। अब कुछ बुक ऐसी हैं जिनके अंदर की अनौपचारिक पत्र के अंदर विषय आता है और कुछ के अंदर नहीं आता, तो आप लोग सेफ साइड के अंदर रहने के लिए इसे लिख सकते हो और नहीं भी लिख सकते हो। मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि जो मोस्ट ऑफ द बुक्स हैं उनमें जो लास्ट ईयर तक था उसमें कोई भी विषय नहीं था, लेकिन इस साल बहुत सारी ऐसे बुक है जिनमें विषय है, तो मैं आपको ये करूंगा कि आप इसको ना लिखो तो ही अच्छा है, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोग इसकी स्टार्टिंग किस तरीके से करेंगे, स्टार्टिंग हम लोग करेंगे कि प्रिय मानव, हमारा जो दोस्त है उसको हम लोग इस तरीके से लिखेंगे, उसका अभिवादन रहेगा। उसी तरीके से हमारा भाई है तो हम लोग उसके लिए अलग से यूज में लेंगे, जैसे आदरणीय माता पिता हो गया, हमसे बड़े हैं लेकिन हमसे छोटे हैं तो आप लोग उनके लिए प्रिय लिख सकते हो, प्रिय छोटे भाई जो भी है आप उसका नाम लिख करके लिख सकते हो। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर स्टार्टिंग करनी है। अब ये जो स्टार्टिंग है ये देखो, ये जो लेटर है ना ये टोटली बुक से लिया हुआ है और जो बुक के लेटर है वो बुकिश लैंग्वेज रहती है, आपसे कभी भी ऐसा लेटर नहीं लिखा जाएगा, तो उम्मीद में मत रखना कि आप ऐसा लिखोगे। आपको सिंपल सा अपनी लैंग्वेज के अंदर लिखना है। मैं आपको बता देता हूँ, सबसे फर्स्ट जो आपकी लाइन रहनी चाहिए, ये वाली जो लाइन है इसमें आपको कभी भी अगर नंबर नहीं कटवाने तो आपको इसके अंदर पूछना है, ये नोट डाउन कर लो कि मैं यहाँ पर सकुशल हूँ और उम्मीद करता हूँ कि तुम भी वहाँ पर सकुशल होंगे, कि भैया मैं यहाँ पर खुश हूँ तुम भी खुश होगे। ये सबसे फर्स्ट हमारी स्टार्टिंग रहेगी। फिर उसके बाद में आपको लिखना है कि जैसे कि अब इसकी स्टार्टिंग तो इस तरीके से कि मैं दक्ष तुम्हारा अच्छा दोस्त हूँ, मैं खुश हूँ कि तुम एक ऐसे व्यक्ति हो जो समाज को शिक्षित बनाने के लिए प्रयास कर रहे हो।
अब ये एक स्टार्टिंग है। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट है हमारी लाइन की, मैंने अभी देखा है कि हमारे आसपास में कई अशिक्षित लोग हैं जो कि शिक्षा से वंचित हैं। अब आप यहाँ पर जो मेन पॉइंट है उसके ऊपर आ रहे हो कि भाई मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आसपास के अशिक्षित लोग हैं, उनको शिक्षित करने का काम तुम कर रहे हो। तो इस तरीके से आपको करना है। इसमें आपको सिंपल सा अपनी जो प्रॉब्लम है, जिसकी भी आप जैसी जो आपका सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड आप इसमें बातें लिखोगे। देन फिर इसके बाद में जब आप ये पूरा पूरा लिख लो तो लास्ट में आपको लिखना है, लास्ट में आप इस तरीके से इसकी एंडिंग जो है वो इंपॉर्टेंट है, इसमें आप कुछ भी लिखो, इसमें ज़्यादा कोई भी मार्क्स नहीं काटते। आप हिंदी का पेपर है, जैसा आप सोचते हो वैसा आप लिख दो, लेकिन इसका फॉर्मेट सही होना चाहिए। तो इसकी जो लास्ट वाली लाइन है उसे ध्यान रखना है। इसकी लाइन जो लास्ट वाली है वो ये है कि मैं आशा करता हूँ कि तुम भी साक्षात्कार के कार्य में सहयोग करने को तैयार होंगे। इस मिशन में साथ मिलकर के हमें जितने भी अशिक्षित लोगों को साक्षर बनाएं, उनके जीवन में अनमोल परिवर्तन होगा। ये आपने लास्ट में कंक्लूड करा, आप उसे रिक्वेस्ट करो कि भाई तू भी मेरे साथ में जुड़ जा। फिर उसके बाद में लास्ट के अंदर हमारे पास में फॉर्मेट में रहेगा कि धन्यवाद और आशा है कि तुम सकारात्मक जवाब दोगे, आपको पॉजिटिव इसको एंड करना है। फिर उसके बाद में तुम्हारा प्रिय मित्र दक्ष हो गया, ठीक है, इस तरीके से आपको लिखना है। सो, अब इसके बाद में जो है वो है हमारे पास में स्वतंत्र लेखन। अब स्वतंत्र लेखन क्या होता है? बेसिकली ये होता है एक आपका बायोडेटा, जैसे कि हिंदी के अंदर बायोडेटा को कहा जाता है स्वतंत्र लेखन, और इसको ही इंग्लिश के अंदर रेज्यूमे भी कह देते हैं, जो कि कोई भी जगह के ऊपर काम में आ सकता है। जैसे कि आप लोगों को कहीं पर जॉब लेनी है तो उस केस के अंदर ही काम आएगा। तो इसमें आपको क्या क्या इंक्लूड करना है वो बात आप ध्यान से देखो, इसका फॉर्मेट ध्यान से देखो। सबसे फर्स्ट जो रहेगा वो रहेगा आपका नाम, फिर उसके बाद में दूसरे जो दो नाम रहेंगे इसके बाद में आपके नाम के अलावा वो रहेगा आपके माता का नाम और आपके पिता का नाम। फिर उसके बाद में नेक्स्ट रहेगा आपकी डेट ऑफ बर्थ, ये क्या है, ये है आपकी डेट ऑफ बर्थ। फिर उसके बाद में आपका वर्तमान पता रहेगा, फिर उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर रहेंगे, और जो मोबाइल नंबर लिखने का फॉर्मेट है वो आपका होना चाहिए जैसे कि nine three five X X X, इस तरीके से आपको अपने मोबाइल नंबर लिखने हैं। अगर आप रियल मोबाइल नंबर लिखोगे वहां पर आपके हाफ मार्क्स कट हो जाएंगे। फिर उसके बाद में आपको अपनी इसके बाद में ईमेल लिखनी है। फिर उसके बाद में आप लोग ये, ये आपने सिंपल सा अपना इंट्रोडक्शन देना है, ये सब आपके बारे में डेटा है। लेकिन अब इसके बाद में जो आपके पास में पॉइंट हैं वो अलग रहेंगे। जैसे कि अब इसके बाद में जो पॉइंट है वो है भाषाओं का ज्ञान, कि आपको कौन सी कौन सी भाषा आती है, आपको इंग्लिश आती है, हिंदी आती है, जो भी भाषाएं आती है वो आप लिखोगे। फिर उसके बाद में आप लोग अपनी राष्ट्रीयता लिखोगे। फिर उसके बाद में आपको वर्क एक्सपीरियंस कितना है ये आप कितना लिखने वाले हो। फिर उसके बाद में आपकी शैक्षणिक योग्यता है, इसके लिए क्या रहेगा, इसके लिए आपको एक प्रॉपर टेबल फॉर्म करनी होगी, एक प्रॉपर आपको इसके अंदर टेबल बनानी होगी जिसके अंदर कि आप लोगों को फिल करना होगा। तो अब ये किस तरीके से रहेगी, ये जो टेबल है इसके अंदर सबसे पहले क्रम संख्या रहेगी, फिर उसके बाद में क्लास रहेगी, फिर उसके बाद में वर्ष रहेगा कि किस वर्ष में आपने उसे पास किया था, देन फिर उसके बाद में बोर्ड हो गया, विश्वविद्यालय हो गया, कहाँ से आपने उसे पास आउट किया था, क्या सब्जेक्ट था, और लास्ट के अंदर आपके कितने परसेंटेज थे। या फिर आप ये ना लिख करके, विषय ना लिख करके आप लोग इसके अंदर कुछ भी लिख सकते हो, इसको कॉलम को हटा सकते हो, लेकिन एटलीस्ट आपको थ्री कॉलम बनाने, कितने कॉलम बनाने, थ्री कॉलम बनाने हैं। एक तो आपका रहेगा क्लास का, बहुत सिंपल है, फिर उसके बाद में आपका रहेगा वर्ष का, फिर उसका बोर्ड का, और एक रहेगा परसेंटेज का, ठीक है। तो ये चार कॉलम इसमें इंपॉर्टेंट हैं।
देन फिर इसके बाद में लास्ट में इस जी ए जब आप लिख लोगे तो इसके बाद में एडिशनल में आपको लिखना है कि अन्य संबंधित योग्यताएं आपको और क्या क्या करना पसंद है, जैसे आप वीडियो एडिटर हो या फिर आपके पास में और कोई स्किल है वो आप लिख सकते हो। फिर उसके बाद में आपके पास में क्या क्या उपलब्धियां हैं, फिर उसके बाद में आपका क्या इंटरेस्ट है, उसको कहा जाता है अभिरुचि, ठीक है, अभिरुचि कहते हैं उसे। फिर उसके बाद में लास्ट में आपको यहाँ पर एक जो सेंटेंस है वो ये लिखना है कि मैं प्रमाणित करता हूँ कि मेरे द्वारा उपयुक्त सभी सूचनाएं सत्य एवं पूर्ण है, ठीक है। ये हो गया आपके स्वतंत्र लेखन का पैटर्न और ये आपसे एग्जाम के अंदर फाइव मार्क्स में पूछा जाएगा। तो जो इस साल का जो स्वतंत्र लेखन है वो थोड़ा अलग है, इसीलिए इसे देखना क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस बार नए तरीके का पूछा गया है, तो ध्यान से देखो क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन में कहा गया है कि आपका नाम सुनीता सुरेश है, आप राजेंद्र नगर के निवासी हैं और यहाँ पर अब क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है कि दैनिक समाचार पत्र से पता चला है कि स्थानीय राजकीय महाविद्यालय में पुस्तकालय अध्यक्ष का पद रिक्त है। अब यहाँ पर इसमें यह है कि आप लोगों को यहाँ पर वैकेंसी के लिए बोला गया है कि एक वैकेंसी है जिसके लिए कि आपको अप्लाई करना है। अब उसके आगे जो डिटेल्स दी हुई हैं वो ये दी हुई हैं कि आपका उक्त पद की योग्यता, जो कि आप लोगों के यहाँ पर डिग्री का नाम है वो है यहाँ पर बी एल बी पुस्तकालय विज्ञान में स्नातक हैं, को धारण करते हैं और उक्त रिक्त पद के लिए स्थानीय विद्यालय में विद्यालय प्रमुख को आवेदन पत्र लिखिए और अपना स्वतंत्र उसमें लिखिए। तो अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर एक तो लेटर भी आ गया आपका और उसी के साथ में स्वतंत्र भी दे दिया। तो ये इस बार का थोड़ा अलग सा क्वेश्चन है, तो इसे ध्यान से समझना क्योंकि इसको लिखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसके बाद में कुछ, तो सबसे फर्स्ट आप लोग यहाँ पर देखोगे, सबसे फर्स्ट इसकी स्टार्टिंग होगी, आप यहाँ पर लिखेंगे वो लिखेंगे सेवा में। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको पोस्ट लिखनी है कि आप किसको लिख रहे हो। तो आप लोगों को यहाँ पर कहा गया कि जो विद्यालय प्रमुख है उनको लिखना है, उसका नाम लिखा आपने। फिर उसके बाद में आपने यहाँ पर इसमें लिखा है एड्रेस। अब एड्रेस में आ जाएगा कोई भी बस जगह का बड़ा सा नाम लिख दो, जैसे कि क्या है मुंबई, तो बस शहर का नाम लिख दीजिए आप, इसके अंदर आपको पूरा ज़्यादा डिटेल के अंदर लिखने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आएगा, एक लाइन का स्पेस छोड़ने के बाद में आपको इसमें लिखना है विषय। विषय क्या है कि पुस्तकालय अध्यक्ष के पद के आवेदन हेतु आप अप्लाई करना चाहते हो। फिर उसके बाद में हमारी स्टार्टिंग इस तरीके से रहेगी। सबसे पहले जो सैल्यूटेशन होता है, महोदय करके हम लोग उनको सैल्यूट करेंगे, मतलब सैल्यूटेशन इसको कहा जाता है। देन फिर इसके बाद में हमें स्टार्ट किस तरीके से करना है ये ध्यान से देखना। सबसे फर्स्ट अगर आप कोई भी लेटर लिखते हो तो उसमें अपना इंट्रो देना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अब सबसे फर्स्ट आपको अपना इंट्रो देना है। तो इंट्रो किस तरीके से दोगे, आप किसी से बात करते हो तो क्या बोलते हो कि मेरा नाम आयुष है और मैं यहाँ का रहने वाला हूँ, और इस तरीके से आपको स्टार्ट करना है। तो ऐसे आपको हिंदी के पेपर में भी लिखना है। अब आप इसमें लिखेंगे कि मैं सुरेश राजेंद्र नगर का निवासी हूँ, और फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर लिखना है कि दैनिक समाचार पत्र से मुझे सूचित किया गया था कि आपके विद्यालय के पुस्तकालय में अध्यक्ष का पद रिक्त है। आपको दैनिक भास्कर से पता लगा तो आपने वो चीज़ को इंक्लूड किया। फिर उसके बाद में आपको अपनी डिग्री के बारे में बताना है कि मैं बी एल बी पुस्तकालय विज्ञान में स्नातक हूँ, ये मेरी डिग्री है। स्नातक का मतलब है कि मैं उस डिग्री से पास आउट हूँ, ठीक है।
मैं उस डिग्री से पास आउट हूँ। और फिर उसके बाद में और उक्त पद, मतलब कि उक्त पद की योग्यता धारण करता हूँ कि वो जो खाली पद है, उक्त का मतलब होता है खाली पद की योग्यता मैं करता हूँ। मुझे अधिकाधिक अवसर मिलने पर मैं अपने प्रयासों से पुस्तकालय को समर्थ और ज्ञानवाबरक बनाने का संकल्प रखता हूँ। अब आपने यहाँ पर ये बताया है, अपनी स्किल के बारे में इसमें इंक्लूड किया है। अब ये जो है, ये देखो, ये सिंपल सा है, ये है बुक की लैंग्वेज। अब इसमें बहुत ही बड़े बड़े राइटर्स जिन्होंने लिखा है, तो आप ऐसा नहीं लिख पाओगे। आपको सिंपल से याद रखना, अपना इंट्रो देना है, फिर उसके बाद में आपको बताना है कि आपके पास में कौन सी डिग्री है, फिर उसके बाद में आपको बोलना है कि मैं उस खाली पद के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, बस इतना से लिखोगे। फिर उसके बाद में आप सीधा आओगे, आप इसके अंदर लिखोगे कि मेरा स्वतंत्र, मेरा स्वतंत्र किस तरीके से रहेगा, आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि आपका इसमें मार्क्स थोड़े अलग किए गए थे कि जो ऊपर वाला फॉर्मेट है इसके लिए आपको मिलेंगे वन मार्क, और फिर उसके बाद में जो नीचे वाला स्वतंत्र लेखन है इसके लिए आपको मिलेंगे फोर मार्क्स, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों का इसमें मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा। तो सबसे फर्स्ट हम लोग स्वतंत्र के अंदर क्या लिखेंगे, मैंने कहा था कि आपको तीन नाम लिखने हैं, जिसमें से सबसे पहला नाम किसका होगा आपका, जो कि सुरेश त्रिपाठी है, फिर उसके बाद में पिताजी का नाम श्री दीपक त्रिपाठी, फिर उसके बाद में माताजी का नाम श्रीमती रंजना त्रिपाठी, फिर उसके बाद में आपकी जन्म तिथि जो कि है पंद्रह जून नाइनटीन नाइन्टी वन, फिर उसके बाद में वर्तमान पता जो भी है आपका अट्ठाईस राजेंद्र नगर मुंबई। फिर उसके बाद में यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात मैंने लिखी हुई है, वो लिखी हुई है मोबाइल नंबर की, ठीक है। तो मोबाइल नंबर में आपको ध्यान रखना, यहाँ पर एक टोटल मोबाइल नंबर लिखा है वो नहीं लिखना, आपको यहाँ पर लिखना होगा नाइन सिक्स एट टू, फिर उसके बाद में इस तरीके से आपको एग्जाम के अंदर लिखना है। अदरवाइज अगर आप अपना कोई रियल नंबर लिखते हो तो वहाँ पर आपका हाफ मार्क्स काट दिया जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में आपको ईमेल आईडी लिखनी है। ये पाँच से छः पॉइंट है जो कि आपको पता होना चाहिए। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है आपका वो है आपकी शैक्षणिक योग्यताएं कि आपने क्या क्या पढ़ाई कर रखी है। इसमें आपके कॉलम है, एक तो क्रमांक है, फिर उसके बाद में परीक्षा है, कौन सी संस्था से आपने पास आउट किया था, कौन सा बोर्ड था, कौन से आपके सब्जेक्ट थे, श्रेणी क्या थी, प्राप्तांक क्या थे। तो इसमें से जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ जो कि आपको इंक्लूड करने हैं। एटलीस्ट आप ये मान करके चलना कि आपको फोर कॉलम्स तो बनाने ही बनाने, जो कि मैंने पहले भी बताया था। इसमें आप लोग अपनी परीक्षा का लिख सकते हो, फिर उसके बाद में बोर्ड का आप लिख देना, और उसी के साथ में श्रेणी लिख सकते हो, प्राप्तांक लिख सकते हो, विषय लिख सकते हो। आपको जो अच्छा लगे उसमें से आप एक याद रख लो कि भाई अगर बायोडेटा आएगा तो ये सब चीज़ें लिखनी है। तो इसमें आप लोग ये पूरा पूरा डेटा अपने तरफ से इसमें फिल ही कर दोगे, इसमें तो कुछ बताना नहीं है। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट है इसमें वो है आपकी अन्य संबंधित योग्यताएं कि आप और क्या क्या कर सकते हो। आप कंप्यूटर में एक डिप्लोमा कर रखा है आपने, एक वर्षीय डिप्लोमा कर रखा है, हिंदी अंग्रेजी में दक्षता और जर्मन भाषा का आप आपको आती जो भी भाषा वगैरह आती है। फिर उसके बाद में आपका इंटरेस्ट किसमें, अभिरुचियों का मतलब क्या होता है, अभिरुचियों का मतलब होता है इंटरेस्ट, कि आपको इंटरेस्ट किस चीज़ के अंदर है। तो आप लिखेंगे कि आपको खेल कूद में और एवं योगा के अंदर इंटरेस्ट है, और शिक्षण में ऐतिहासिक एवं पुरातन चीज़ों की खोज करने में आपको इंटरेस्ट है, कुछ भी आप लिख सकते हो। जब दो तीन स्वतंत्र देखोगे तो आपको ये पता लग जाएगा फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर उद्घोषणा करनी है। इसका मतलब ये होता है कि आप डिक्लेरेशन दे रहे हो। डिक्लेरेशन में आपको लिखना है कि मैं आ, मैं पुष्टि करता हूँ कि ये जो भी डेटा है वो ये सारा का सारा सही है और कंप्लीट है, ठीक है। ये आपको डिक्लेरेशन लास्ट में लिखना होता है। और फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है दिनांक, जो भी है स्थान हो गया, और लास्ट के अंदर आपके हस्ताक्षर रहेंगे। ये होता है एक स्वतंत्र का फॉर्मेट। फिर इसके बाद में हम लोग नेक्स्ट चलते हैं, वो चलते हैं ईमेल लेखन के ऊपर। अब जो ईमेल लेखन है ना, ये नॉर्मल सी जो letter writing है ना वही होती है, इसके अंदर ज़्यादा कोई भी चेंज नहीं है, सिर्फ और सिर्फ किसका चेंज है, वो है आपका फॉर्मेट का। तो आप इसका फॉर्मेट याद रख लोगे तो आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और फिर इसके बाद में इसमें आगे लिखा हुआ है कि अपने क्षेत्र के अनियमित विद्युत आपूर्ति की ओर ध्यान आकर्षित करते हुए राज्य विद्युत आपूर्ति निगम के महानिदेशक, अब आपको लेटर किसको लिखना है, यहाँ पर आपको लिखना है राज्य विद्युत आपूर्ति निगम के महानिदेशक को आपको लिखना है। ये हो गए आपके रिसीवर जो कि रिसीव करेंगे। फिर उसके बाद में 80 शब्दों के अंदर आपको ईमेल लिखनी है, ठीक है। तो आपका जो सब्जेक्ट रहेगा वो रहेगा कि अपने क्षेत्र में अनियमित विद्युत आपूर्ति की ओर, ठीक है, अब की शिकायत आपको करनी है। तो हमारा फॉर्मेट इसमें रहेगा, सबसे पहले आएगा इसमें आएगा फ्रॉम, जिसके अंदर की आपकी ईमेल आईडी रहेगी, जो भी आपका नाम गिवन है उससे करके आप लोग one two three at the rate of Gmail dot com कर सकते हो। फिर उसके बाद में टू के अंदर आएगी जो कि रिसीव करने वाला है उनकी आईडी, फिर सी सी आएगा, फिर उसके बाद में बी सी सी आएगा, इसमें आपको कुछ नहीं लिखना। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है वो आएगा आपका विषय। विषय क्या है कि अनियमित विद्युत आपूर्ति की समस्या के संदर्भ में, ठीक है, ये आपको एज it is question से कॉपी करके पेस्ट करना है। सबसे पहले हम लोग इसकी स्टार्टिंग इस तरीके से करेंगे, फॉर्मल सैल्यूटेशन हम लोग उनको देंगे तो वो रहेगा कि माननीय महानिदेशक जी, और फिर उसके बाद में आप सबसे फर्स्ट अपना इंट्रोडक्शन देंगे कि मैं सुरेश राजेंद्र नगर का निवासी, मुझे खेद है कि पिछले कुछ दिनों के अंदर हमारे क्षेत्र में विद्युत आपूर्ति की स्थिति अव्यवस्थित हो रही है, अनियमित विद्युत सप्लाई के कारण हम काफ़ी परेशानी हो रही है। आप समझ गए, सिंपल सा आपने इंट्रो दिया, फिर उसके बाद में जो फर्स्ट लाइन थी उसी को ही कॉपी करके पेस्ट यहाँ पर किया है। फिर उसके बाद में आपने बोला है कि ये जो अनियमित विद्युत है इस वजह से मुझे परेशानी हो रही है। जैसे कि अगर मान लो सफाई का है तो भी आप उसके अंदर लिख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा गंदगी है जिस वजह से इसकी हमें परेशानी हो रही है, तो आप इस तरीके से उसे लिख सकते हो। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आएगा कि बिजली आपूर्ति के संबंध में इसे सुधारें और अव्यवस्था को दूर करने में आपके कार्यक्रम के बारे में जानकर बड़ी खुशी हुई है और कृपया हमारे क्षेत्र में विद्युत समस्या को जल्द से जल्द सुलझाने के लिए आवश्यक कदम उठाएं। आपने लास्ट के अंदर क्या बोला है, आपने लास्ट में बोला है कि आप ये जो हमारी प्रॉब्लम है ना इसको जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करो। तो यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखने की, आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकते हो। आपने यहाँ पर लास्ट के अंदर देखो सेंटेंस क्या लिखा हुआ है कि कृपया हमारे क्षेत्र की विद्युत समस्या को जल्द से जल्द सुलझाएं, ठीक है। आप ये ऑर्डर नहीं कर सकते कि भाई जल्दी से जल्दी उसको ठीक करो, आपको सिंपल सा रिक्वेस्ट करना है। फिर उसके बाद में जो लास्ट वाली हमारी क्लोजिंग लाइन रहेगी वो रहेगी कि हमें आपका सकारात्मक प्रतिक्रिया की उम्मीद है। फिर लास्ट में आ जाएगा धन्यवाद आपका सुरेश राजेंद्र नगर, ठीक है। ये रहेगा आपका फॉर्मेट। लास्ट में जो भी सेंडर है उसका एड्रेस आएगा, ठीक है। यहाँ पर बस सेंडर का एड्रेस आने वाला है और किसी का भी एड्रेस नहीं आएगा ईमेल के अंदर जिसको आप सेंड करने वाले वो है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है वो है हमारा vigyapan lekhan. अब देखो vigyapan lekhan है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसे ध्यान से सुनना। सबसे फर्स्ट तो आपको एक काम करना है, वो बनाना है बॉक्स, ठीक है। कोई भी विज्ञापन अगर लिखो तो उसका एक बॉक्स बनाना है। देन फिर उसके बाद में यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है ये आएगा आपका टाइटल, मतलब जो भी आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन है उसकी एक हेडिंग जो होती है वो आपको एक बॉक्स के अंदर बंद करनी है। फिर उसके बाद में ये जैसे कि यहाँ पर सेल लिखा हुआ है, इधर सेल लिखा हुआ है, तो ये क्या है, ये एक आकर्षक वर्ड है जो कि आप सेल के लिए लिख रहे हो तो सेल आप लिख सकते हो, और अगर कुछ और आप लिखना चाहते हो तो उसके अंदर ऐसा लिखो जो कि कैची हो, जिससे कि जो कस्टमर हैं वो अट्रैक्ट हो। फिर उसके बाद में नेक्स्ट है, यहाँ पर उसका नाम आएगा, जो भी शॉप है तो शॉप का नाम आएगा, या फिर आप लोगों जैसे कि कोई भी कार्यक्रम कर रहे हो तो उसका नाम यहाँ पर आएगा और ऊपर आएंगे टाइटल, ठीक है। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट है यहाँ पर आएंगे फीचर्स, ठीक है। अब फीचर्स के अंदर क्या होगा, अब फीचर के अंदर आप लोगों को जैसे कि ये हम लोग विनायक गारमेंट्स की एक सेल्स के बारे में कर रहे हैं, तो इसमें कपड़ों की बात है, तो कपड़ों की बातों के अंदर हम लोगों ने ऑफर्स इसके अंदर आप लिख सकते हो। इसमें आपने लिखा है कि एक के साथ एक फ्री है, बहुत ही कम कीमत पर उपलब्ध है। फिर उसके बाद में आप इसमें डेट मेंशन कर दोगे कि कहाँ से लेकर के कहाँ तक है, तो ये तीन पॉइंट आप इसमें एटलीस्ट फीचर्स के अंदर लिखोगे। और फिर उसके बाद में ये जो आपका डायग्राम है या फिर जो भी आप लोग अपनी ड्राइंग बनाओगे उसमें बस सिंपल रिप्रेजेंटेशन दिखनी चाहिए। अगर ये जैसे कि कपड़े हैं तो कपड़ों के अंदर आप ड्रॉ कर दो और उसको सर्कल के अंदर आपको मार्क कर देना है। फिर लास्ट में आपको लिखना है इसमें क्या पता है और उसी के साथ में आपको संपर्क नंबर इसी तरीके से लिखना है nine eight seven X X X करके। फिर इसके बाद में हम लोग एक इसका क्वेश्चन देख लेते हैं। इसका क्वेश्चन ये है कि कान्हा डेयरी अपने उत्पादनों की बिक्री बढ़ाने के लिए एक विज्ञापन तैयार करवाना चाहती है, इस संबंध में आप अपने vigyapan lekhan कीजिए, ठीक है। आपको vigyapan lekhan लिखना है। तो सबसे फर्स्ट देखो, सबसे फर्स्ट जो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहे हैं जैसे कि खुल गई, खुल गई। अब जैसे कि ये तो क्या है, ये छोटे छोटे कीवर्ड्स हैं जो कि आपको ऊपर लगाने होंगे। सेल है तो उसके लिए सेल लिखोगे, दुकान है तो खुल गई खुल गई, फिर उसके बाद आप फ्री फ्री भी उसके अंदर लिख सकते हो। और यहाँ पर ये जो टाइटल है, टाइटल रहेगा कि ताज़ा दूध दही के दुकान, ठीक है, ये आपका टाइटल रहेगा। ये कुछ भी हो सकता है, जैसे कि पहले हमारा सेल का था तो उसमें हमने लिख दिया महासेल, और उसी तरीके से यहाँ पर दूध का है तो हम लोग इसका लिख देंगे। फिर उसके बाद में उस शॉप का नाम आएगा, जैसे कि कान्हा डेयरी है तो सबसे फर्स्ट ये आ जाएगा कान्हा डेयरी, जो कि थोड़ा बड़ा रहेगा। फिर उसके बाद में इस तरीके की शेप के अंदर हम लोगों ने क्या लिखा हुआ है, इसकी शेप के अंदर हमने लिखा हुआ है कि शुद्ध दही, दूध दही मक्खन पनीर लस्सी यहाँ पर मिलते हैं। फिर उसके बाद में शुद्धता एवं स्वच्छता की गारंटी, और फिर यहाँ पर एक और फीचर इसमें लिखा हुआ है कि गाय एवं भैंसों का दूध अलग अलग उपलब्ध है। अब यहाँ पर एक गलती है, सबसे फर्स्ट गलती तो ये है कि यहाँ पे पता नहीं लिखा हुआ, ठीक है, एग्जाम के अंदर पता आपको लिखना है। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर नहीं लिखा हुआ, आपको मोबाइल नंबर लिखना है। और जैसे कि अब ये मिल्क है तो अब मिल्क के अंदर ये तो प्रिंटेड है जिसके अंदर कि छोटे से कान्हा जी को बना रखा है, लेकिन क्या ये हम एग्जाम के अंदर बना सकते? नहीं, तो आप सिंपल सा दूध की बॉटल बना देना, एक दो बॉटल बना देना और उसको सर्कल में मार्क कर देना, ठीक है। इस तरीके से आपको विज्ञापन लेखन करना है। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है हमारा सन्देश लेखन। मतलब संदेश, जैसे कि कई बार क्या होता है कि हमें हमारे दोस्त को इनविटेशन भेजना होता है, वो एक संदेश होता है। जैसे कि अगर किसी की डेथ हो जाती है तो वो एक तरीके का समाचार होता है। तो ऐसे जो इन्विटेशन होते हैं उसको कहा जाता है सन्देश लेखन। अब एक बार इसका क्वेश्चन देख लेते हैं। तो इसका क्वेश्चन है कि आप वीणा विकास हैं, मतलब वीणा या फिर विकास हैं, और आपकी छोटी बहन ने विद्यालय के वार्षिक परीक्षा में पूरे विद्यालय में प्रथम स्थान प्राप्त किया है, जो कि बहुत अच्छा है क्योंकि जो मोस्ट ऑफ द सिस्टर्स होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती हैं। मेरी सिस्टर भी बड़ा ही अच्छा परफॉर्म करती है, आप लोगों की भी बहन करती होगी, लेकिन हम जो भाई होते हैं ना वो उतना ज़्यादा नहीं पढ़ते, इतना ध्यान नहीं देते, ठीक है। समझ रहे होंगे जिनकी भी बहन है, क्योंकि हमें डांट सुनने को मिलती है कि तेरी बहन से सीखो कितना पढ़ती है, ठीक है, ऐसा होता है, लेकिन मुझे नहीं बोला जाता। फिर उसके बाद में उसे बधाई देते हुए साठ शब्दों के अंदर एक संदेश आपको लिखना है, ठीक है। तो अब हम लोग इसका फॉर्मेट देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको फॉर्मेट के अंदर देखना है, सबसे फर्स्ट इसके अंदर आएगी डेट। डेट आपको इसमें मेंशन करनी है, दिनांक। देन फिर उसके बाद में यहाँ पर आएगा एड्रेस, जो कि है पुरानी मंडी आगरा, ठीक है। ये एड्रेस आएगा, ये किसका आएगा, ये आएगा सेंडर का, ठीक है। जो भी सेंडर है उसका एड्रेस यहाँ पे आएगा। फिर उसके बाद में आप लोग की छोटी बहन है तो आप उसको लिखोगे प्रिय चुटकी, या फिर आप उसको जो भी बोलना चाहते हो, जैसे कि आप उसका नाम भी लेकर के बोल सकते हो, जैसे कि प्रिय वीणा या फिर प्रिय निधि, जो भी आपका नाम अच्छा लगे वो आप उसे लिख सकते हो। फिर उसके बाद में यहाँ पर इसमें आएगी हेडिंग, जैसे कि बधाई है, बधाई का संदेश देना है कि भाई फर्स्ट रैंक लाई, बहुत अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन, तो उसके लिए हम लोग लिखेंगे हार्दिक बधाई। और फिर इसके बाद में इसकी स्टार्टिंग किस तरीके से करनी है, तो इसकी स्टार्टिंग होगी कि तुम्हारी विद्यालय परीक्षा में पूरे विद्यालय में प्रथम स्थान हासिल करने पर गर्व हो रहा है, तुम्हारी यह सफलता कड़ी मेहनत और समर्पण का परिणाम है और तुम्हारे उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं, ऐसी ताकत एवं अध्ययनशीलता बनाए रखना, धन्यवाद, बधाई हो। और फिर लास्ट में लिखोगे तुम्हारा भाई विकास। इस तरीके से आपको लिखना है। तो ग्रामर के अंदर कहा गया कि निम्नलिखित में से तीन विषयों में से किसी भी एक विषय के ऊपर 120 शब्दों के अंदर आपको अनुच्छेद लिखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहला है स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव। इसमें आपको क्या-क्या लिखना होगा ये भी आपको पॉइंट्स दिए हुए हैं। सबसे फर्स्ट आप इसके अंदर भूमिका लिखेंगे, फिर अमृत महोत्सव का अर्थ क्या होता है, इस महोत्सव से होने वाले समारोह के बारे में आपको लिखना है और इस महोत्सव का महत्व क्या है और इसका निष्कर्ष आपको बताना है। तो अब हम लोग एक बार अनुच्छेद देख लेते हैं। तो ये है इसका सॉल्यूशन। तो ये है यहाँ पर स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव। इसमें आपके जो सिक्स मार्क्स है वो इस तरीके से स्प्लिट होंगे।
सिक्स मार्क्स में आपका वन मार्क रहेगा स्पेलिंग का कि आप लोगों की स्पेलिंग मिस्टेक्स कितनी होती, कितनी अशुद्धियाँ हैं। फिर उसके बाद में एक नंबर रहेगा आपके फॉर्मेट का कि आप लोगों ने फॉर्मेट किस तरीके का लिखा है, मतलब क्या आपने सही ढंग से हेडिंग लिखी है, क्या आपने उसका इंट्रो दिया है, फिर उसके बाद में आपने आउटरो उसका दिया है, फिर उसके बाद में बॉडी के अंदर क्या आपने उसको लिखा है, ये इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद में आपके यहाँ पर जो बचे हुए फोर मार्क्स हैं ये आपके रहेंगे कंटेंट के ऊपर कि आपने कंटेंट में क्या लिखा है। तो इस तरीके से आपके सिक्स मार्क्स रहेंगे। तो अब इसके बाद में हम देखते हैं कि हमें किस तरीके से ये लिखना है, अनुच्छेद लेखन हमें कैसे करना है। तो अब हम एक बार इसे देख लेते हैं। तो अब हम इसे देखते हैं तो इसके अंदर यह है कि स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव भारत के स्वतंत्रता के पिचहत्तर वर्षीय अवसर को समर्पित करने का एक विशेष महोत्सव है। अमृत शब्द का अर्थ है अमृतता या फिर अद्भुतता, जिससे यह सूचित किया जाता है कि स्वतंत्रता का यह उत्सव अनमोल और अद्भुत होगा। फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो ये हो गया इसका सिंपल सा इंट्रो कि क्या है अमृत महोत्सव। सिंपल सा भैया स्वतंत्रता 75 इयर्स को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, ये है हमारे लिए एक, एक इंपॉर्टेंट इवेंट है, ये हमने इसमें लिखा है। फिर इसके बाद में ये आता है कि इस महोत्सव में हम क्या करेंगे। इस महोत्सव में देश भर में विभिन्न राष्ट्रीय समारोह आयोजित किए जाते हैं जिसमें स्वतंत्रता संग्राम के शेरों को सम्मानित किया जाता है और नौजवान को राष्ट्र सेवा के लिए प्रेरित किया जाता है। सिंपल सा यही होता है कि भैया और भी लोग हमारे देशभक्ति करें, और भी लोग इनसे इंस्पायर हों और हमारे देश के लिए काम करें, तो ये इसका सिंपल सा मतलब होता है। फिर उसके बाद में स्कूलों, कॉलेजों, समुदायों में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। ये क्या हो गया, क्या किया जाता है। सबसे पहले हमने इंट्रो दे दिया कि क्या होता है, फिर उसके बाद में क्या किया जाता है। अब लास्ट के अंदर ये है कि यह महोत्सव राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है और देशवासियों को संबोधित करने का एक मौका प्रदान करता है, जो हमें अपने देश के प्रति समर्पित करता है और हम राष्ट्र के उन्नति और स्मृति की दिशा में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। ठीक है, ये आएगा आपका सिक्स मार्क्स का। तो बस आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही। सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप लोगों को हिंदी की और भी वीडियोस मिल पाए, और मिलते हैं आप लोगों को इस नेक्स्ट वीडियो के अंदर। All the very best.